प्राकरतिक इस्थलों के साथ साथ कई रहस्में इस्थल भी हैं उन्हीं में से एक है उल्टा पानी यह इस्थल सरगुजा जीले में मैंन पाट छेतर के विसरपानी गाउं में इस्थी थे यह इस्थल पिछले कुछ वर्सों से लोगों के बीच में काफी चरजी थे इस इस्थान को कई वर्स तक इस्थानिये लोग भूतिया जगह मानते थे परियटकों की संख्या दिनों दिन बढ़ने के कारण लोगों के विचार में बदलाव आए लेकिन पानी का बहाव उचाई की और क्यों है इसका कारण अभी तक पता नहीं चल सका है इस जगह की सबसे खास बात यह है कि यहां पर पानी धलान से नीचे की और बहने के बजाए उपर की और बहता है जो लोगों को आस्चार से भर देता है इसे देखने के लिए लोग कापी दूर-दूर से आते है कई सारे लोगों का मानना है कि यहां पर कापी जादा अधिक होने के कारण नीचे से पानी उपर की और बहता है और कई सारे लोगों का मानना है कि यहां पर सिर्फ एक इल्यूजन होता है जो ऐसा हमें प्रतीत होता है कि नीचे से उपर की और बह रहा है मैं ऐसा सोचता हूँ कि यहां पर सिर्फ एसा इल्यूजन होता है क्योंकि सामने पहाड़ी है इधर भी पहाड़ है तो ऐसा इल्यूजन क्रियेट हो जाता है जिससे हमें लगता है कि नीचे से पानी उपर की और बह रहा है लेकिन ये लॉजिकली देखा जाए तो पानी ऊपर से नीचे की और ही बै रहा है उल्टा पानी अंबिकापूर से लगबक 50 किलिमेटर दूर है और मैंपार्ट से 12 किलिमेटर दूर है अगर आप अंबिकापुर से मैनपाट की ओर जाते हैं तो रास्ते में आपको उल्टा पानी का बोर्ट दिखाई देगा जहां से आपको 4-5 किलोमेटर अंदर बिसर पानी गाउं की ओर जाना होता है वहां से आप आसानी से उल्टा पानी पहुंच सकते हैं जहां से एंसर पानी से उल्टा थाहर घजाते हैं चुण से